तो मैंने आपको ये पूरी कहानी बता दी ट्रेन टू पाकिस्तान। अगर आपके एग्जाम में बंटवारे के बारे में बात कर रहा हूँ तो मैंने आपको बताया है एक और ऐसे लेखक रहे हैं जिन्होंने बंटवारे के ऊपर बहुत अच्छी अच्छी कहानियाँ लिखी हैं, जिनका नाम था अमृता प्रीतम। उनका नाम भी यहाँ पे लिखना ज़रूरी है कि उनका नाम है अमृता प्रीतम। अमृता प्रीतम ये हमारे जो बात करते हैं हम पांच महिलाएं जिनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, उनमें से एक महिला ये है। ज्ञानपीठ पुरस्कार भारत का सबसे सर्वोच्च पुरस्कार हम मानते हैं ज्ञानपीठ पुरस्कार को, और उसलिए ही उस पर ही इनको एक डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, इनको प्रदान किया गया था ये अवार्ड अमृता प्रीतम को। कौन सी बुक के लिए मिला था इनको? कागज़ ते कैनवास। कागज़ ते कैनवास। अब इसको इंग्लिश में भी ऐसे याद रखिएगा, कागज़ ते कैनवास, ये इनके द्वारा लिखी गई थी और इसी बुक के लिए इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। एक चीज़ और बता दूं, जैसे आपके बुकर प्राइज़ हो गए, इंटरनेशनल बुकर प्राइज़ हो गए, ये क्या होते हैं कि एक स्पेसिफिक बुक के लिए आपको अवार्ड दिया जाता है लिटरेचर में। लिटरेचर के क्षेत्र में दिया जाने वाला हमारे देश का सबसे सर्वोच्च पुरस्कार तो ज्ञानपीठ पुरस्कार है ही, पर ये स्पेसिफिक बुक के लिए नहीं दिया जाता है, पूरा लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए दिया जाता है कि अगर आपने लाइफ में बहुत अचीवमेंट करी है अलग अलग क्षेत्र में, मतलब खासकर साहित्य में, तब आपको मिलेगा। पर ये ऐसी बुक थी जो बहुत ज़्यादा फेमस हुई थी और ये अनाउंस करके बोला गया कि ये बुक इनके लिए इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा है। इनकी जितनी कहानियाँ रहा करती थी, आपसे पूछा जा सकता है कि बताइए अमृता प्रीतम की कहानियों का जो मेन पॉइंट कहाँ हुआ करता था, तो महिलाओं के लिए पहला पॉइंट, महिलाओं की स्थिति को सबसे ज़्यादा ये उसमें अपना पोर्ट्रे करती थी, मतलब दिखाती थी, प्रदर्शित करती थी। और दूसरा बंटवारा, क्योंकि बंटवारे से बहुत ज़्यादा आहत हुई थी, क्योंकि ये उस समय गुजरांवाला जगह है, वहाँ पाकिस्तान पे आज पे जो है, यहाँ भी पंजाब है, वहाँ भी पंजाब है, तो वहाँ पर थी, पर इनको मजबूरी में इंडिया आना पड़ता है क्योंकि पंजाबी परिवार से थी और इनको सेफ नहीं लग रहा था कि क्या पता वहाँ मार दिया जाए इनको, तो ये वहाँ से यहाँ पर आ जाती हैं। पर ये चाहती नहीं थी कि किसी भी तरीके से देश का बंटवारा हो, तब इन्होंने बहुत सारी कहानियाँ लिखी। दूसरा, इन्होंने महिलाओं के ऊपर इसलिए लिखा क्योंकि बहुत छोटे समय में इनकी शादी कर दी जाती है, इनके परिवार में लगभग बारह तेरह साल की होती है उस ज़माने में। फिर इनकी शादी की कुछ समय बाद, मतलब कुछ साल होते हैं, फिर इनको इनके जो हस्बैंड के द्वारा इनको डिवोर्स या तलाक दे दिया जाता है, जिसके कारण ये उससे बहुत आहत होती हैं। फिर उसको भी इन्होंने महिलाओं की स्थितियों को इन्होंने बहुत डिटेल में लिखा, भारत के जो बंटवारा हुआ था उसके बारे में इन्होंने बहुत डिटेल में लिखा, तो इसलिए इनका याद रखिएगा जो हमारे ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पांच महिलाओं में से एक महिला ये भी हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना कब होती है, ये भी बहुत ज़्यादा दिक्कत है, क्योंकि भारत का सर्वोच्च हाईएस्ट अगर हम बात करेंगे कि लिटरेचर अवार्ड है साहित्य का, तो स्थापना होती है इसकी उन्नीस सौ इकसठ में। पहले चीज़ याद रखिएगा, बहुत ज़रूरी पॉइंट में बोल रहा हूँ। पर पहली बार अवार्ड दिया गया था उन्नीस सौ पैंसठ में। ये कमेटी तो बन गई थी कि हम सर्वोच्च जो बहुत अच्छा काम करेंगे उन्हीं को हम देंगे, पर कहानी क्या आ रही थी इसमें दिक्कत कि कब किस तरीके से दिया जाए, किस तरीके से काम किया जाए। पहला अवार्ड दिया जाता है आपके जी शंकर कुरूप को, जो मलयालम लेखक थे, तो ये याद रखना है बहुत ज़रूरी, उन्नीस सौ पैंसठ में दिया जाता है। स्थापना हो जाती है उन्नीस सौ इकसठ में, जब हमारे अर्जुन अवार्ड की स्थापना होती है, पर दिया जाता है उन्नीस सौ पैंसठ में, जब हमारे यहाँ इंडिया और पाकिस्तान का वॉर होता है, ठीक है।
तो ये हमने बात कर ली अमृता प्रीतम के बारे में। तो मैंने आपको बंटवारे से रिलेट कराया क्योंकि इन्होंने बंटवारे के ऊपर कहानी लिखी थी और इन्होंने भी बंटवारे के ऊपर ही कहानी को बताया था बहुत डिटेल में। मैं आपको एक चीज़ और बता रहा था, जैसे मैंने बोला खुशवंत सिंह हमारे राज्यसभा के सदस्य रहे थे, तो खुशवंत सिंह जब राज्यसभा के संसद सदस्य रहे थे, एक और नाम था भी आपके CHSL के एग्जाम में आया 2021 के, कि बहुत घुमा के क्वेश्चन आया। क्या आया आपका कि ऐसी कौन सी महिला थी जिन्होंने आपका भरतनाट्यम को बहुत ज़्यादा फेमस करा। सारे नीचे जो आर्टिस्ट दिए थे वो सारे भरतनाट्यम के थे, पर दिक्कतें क्या आ गई, वहाँ पर बोला कि वो जो राज्यसभा की सदस्य रही थी। और अगर आपने मेरे लेक्चर्स देखे होंगे, आ, मैंने जो आपको पेड कंटेंट में स्टैटिक GK में दिया है बहुत डिटेल में, जब भी मैं आपको कोई लेक्चर यूट्यूब पे भी देता हूँ तो डिटेल में जैसे कहानी बताइए, जिसने उसको करा होगा, पढ़ा होगा, उसने ही करा होगा। मतलब इतना घुमा के आया था क्वेश्चन, डायरेक्टली नाम नहीं आया था। नाम क्या था उनका? रुक्मणी देवी अरुंडले। क्या नाम था? रुक्मणी देवी अरुंडले इनका नाम। मैंने आपको बताया था कि इनकी बहुत लंबी कहानी थी रुक्मणी देवी की। इन्होंने ही भरतनाट्यम को बहुत फेमस करने में अहम रोल करा है प्ले भरतनाट्यम को। कैसे? राज्यसभा की सदस्य बनी थी। एक टाइम पे इनको ये भी मिला था ऑप्शन कि आप राष्ट्रपति बन सकती हैं। मोरारजी देसाई इनको एक ऑफर करते हैं कि आप जाइए और हम आपको बोलते हैं कि राष्ट्रपति के आप मनोनीत कर सकते हैं, हम आपको मतलब पूरी तरीके से बात करेंगे, क्योंकि बहुत बड़ा नाम था इनका और बन भी जाती हैं। पर इन्होंने बोला कि फिर मैं अपने नृत्य से अलग हो जाऊंगी, क्योंकि राष्ट्रपति की एक अलग ही कार्यप्रणाली होती है कि उनका अलग ही, अब ये तो थोड़ी होगा कि आपके राष्ट्रपति नृत्य भी कर रहे हैं, तो ये सब चीज़ें उनको ठीक नहीं लगी। उन्होंने बोला मैं अपने ही चीज़ में खुश हूँ, पर राज्यसभा के लिए मैं ठीक हूँ, मनोनीत है तो वहीं पर मेरा काम है। पशु प्रेमी बहुत थी, इन्होंने बहुत सारे जो हमारे पशुओं के लिए लॉज आए हैं, जैसे किसी भी तरीके से हम उनका हार्म नहीं कर सकते उनको, ये सारे उन पर इनके मेन रोल थे, इन्होंने ही काम करवाया था, ये बहुत सारे बिल पास कराए थे। तो रुक्मणी देवी अरुंडले के बारे में मैंने कहानी बताई थी और क्वेश्चन आया था यही जो मैं आपको बता रहा हूँ कि बताइए इनमें से कौन सी है जिन्होंने भरतनाट्यम को बहुत ज़्यादा फेमस करा और राज्यसभा के एक सदस्य भी थी प्रतिष्ठित, तो कौन थी? रुक्मणी देवी अरुंडले। तो इनका नाम याद रखिएगा, भरतनाट्यम से इनका संबंध रहता है और इन्होंने उस समय भरतनाट्यम को बहुत ज़्यादा फेमस करा जब महिलाओं को इस नृत्य को करने के लिए बहुत ज़्यादा सोचना पड़ता था, क्योंकि उस समय में, आज के टाइम पे भी हम महिलाओं की तो चलिए स्थिति आज के टाइम पे अच्छी है, पर उस ज़माने में बहुत अच्छी स्थिति नहीं हुआ करती थी, तो इसलिए उस समय पे इन्होंने इसको बहुत ज़्यादा फेमस करा। ठीक है, तो रुक्मणी देवी अरुंडले का नाम भी आपको याद रखने की ज़रूरत है, मैंने जो आपको यहाँ से पॉइंट बता दिया। देखिए अमृता प्रीतम हो गया है, अच्छा हाँ देखिए अमृता प्रीतम का नाम आ गया है, तो अमृता शेरगिल भी याद रख लीजिएगा, दोनों के ही नाम बहुत ज़रूरी है। ठीक है, अमृता शेरगिल, अमृता शेरगिल, ये बहुत बड़ा नाम इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अमृता शेरगिल का नाम क्यों ज़रूरी है? ये बहुत बड़ी पेंटर रही है अगर हम पूरे भारत के हिसाब से देखें। और वैसे अगर आपसे पूछा गया था एक बार एसएससी के 2015 का पेपर है सीएचएसएल का कि बताइए अमृता शेरगिल का संबंध कौन से चीज़ से रहा है, मतलब आ, कौन से क्षेत्र से रहा है, तो याद रखिएगा पेंटर थी, बहुत बड़ी पेंटर। इनकी दो पेंटिंग आपको याद रखनी है, एक है यंग गर्ल और दूसरी है थ्री गर्ल। क्या नाम है? यंग गर्ल, फिर है थ्री गर्ल। ये इनकी बहुत ज़रूरी फेमस पेंटिंग रही है। पंजाब से इनका रिलेशन, सॉरी पंजाब कह रहा हूँ मैं आपको, इनका रहा था रिलेशन गोरखपुर से। गोरखपुर कहाँ पर है हमारा? यूपी में, उत्तर प्रदेश में। पर इनका जन्म होता है हंगरी के बुडापेस्ट में। पहला क्वेश्चन आया एसएससी में कि बताइए इनका संबंध किस क्षेत्र से, तो आपको याद रखना है चित्रकारी के तौर पे। फिर इनका अगला क्वेश्चन आ गया कि बताइए अमृता शेरगिल का जन्म कहाँ पर हुआ था? हंगरी की कैपिटल है बुडापेस्ट, वहाँ पर इनका जन्म होता है। और एक स्टेट लेवल का एग्जाम हुआ था रिसेंट के कोई पेपर में, तो वहाँ पर आ गया कि बताइए अमृता शेरगिल का मृत्यु कहाँ पर हुई थी, तो कहाँ पर हुई थी? गोरखपुर में। बहुत लंबे छोटे समय में इनका निधन हो गया था, लगभग उनतीस साल की थी ये, और वहीं पर इनका निधन हो गया था। बहुत ज़्यादा प्रेम करती थी भारत से ये, और इसलिए मैं बड़ा नाम बता रहा हूँ अमृता शेरगिल का, क्योंकि एक टाइम पे आ, आपके बहुत रिसेंट की बात कर रहा हूँ मैं, कुछ समय पहले जब ये जीवित थी, आ, जब कुछ सालों की पहले की बात है, तो इनको आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने नौ हमारे जो पूरे विश्व में अच्छे कलाकारों की सूची बनानी थी, उनमें से उन्होंने एक नाम इनका भी रखा था अमृता शेरगिल का। तो इसलिए ये आप चीज़ आपको याद रखनी है। अमृता शेरगिल बहुत बड़ा नाम है हमारे देश के लिए। मैं स्क्रीनशॉट के लिए आपको जगह दे रहा हूँ, आप एक बार इसको चेक करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जो जो ज़रूरी है आपके लिए। बता दिया ना मैंने आपको, यंग गर्ल और आपकी थ्री गर्ल आपकी फेमस पेंटिंग है। अब हम और देख लेते हैं जो हमारे लिए और बुक्स हमारे एग्जामिनेशन में इस बार पूछी गई थी। अब इसके अलावा मैं बताऊं आपको, जैसे अभी आप रिसेंट टाइम में आपके उसेन बोल्ट की बहुत फेमस बुक आई थी, उसको भी याद रखिएगा। और ये एग्जाम में पूछे गए सीएचएसएल के। क्या नाम था बुक का नाम? Faster than lightning my story. क्या नाम है? Faster than, faster than my lightning है, माई लाइटनिंग स्टोरी, ठीक है, इसको जरूर याद रखिएगा, faster than lightning my story. अच्छा, यहाँ पर माई आ जाएगा, लाइटनिंग आगे आ जाएगा, ठीक है, ये बहुत ज़रूरी है, जिसको याद रखिएगा। ऊपर नीचे हो गया थोड़ा सा, ये यहाँ आएगा, ये यहाँ पर आएगा। और ये है उसेन बोल्ट के द्वारा लिखी गई। उसेन बोल्ट तो बताने वाली कोई बात है ही नहीं। देखिए एक बार एग्जाम में आया था उसेन बोल्ट के बारे में कि बताइए कि उसेन बोल्ट के बारे में कि कौन सी कंट्री के हैं ये। और जब भी मैं इनके बारे में आता है तो बहुत अच्छे से बताता हूँ कि जमाइका के हैं, इनको ज़रूर याद रखिएगा, जमाइका।
जमाइका कंट्री है। और आपको वो एक चीज़ बता दूं, जैसे वेस्ट इंडीज़ एक टीम होती है क्रिकेट खेलती है, तो वेस्ट इंडीज़ कोई क्रिकेट अगर हम बात करें कोई देश नहीं है, वो वेस्ट इंडीज़ है क्योंकि वो जो कैरेबियन कंट्रीज़ है उन सभी के एक जगह आइलैंड पे बसे हुए हैं सारे देश, जमाइका वगैरह। तो ये सभी बहुत गरीब है, आप सभी ने सुना होगा इनका नाम, कई ब्लॉग वगैरह दिखेगा। तो ये सभी मिलकर एक देश को या एक पूरे अपने उसको ग्रुप को रिप्रेजेंट करने आते हैं वहाँ पर क्रिकेट में, तो इसलिए उनको वेस्ट इंडीज़ कहा जाता है। वेस्ट इंडीज़ कोई देश है नहीं, ये पहले चीज़ याद रखिएगा। और जमाइका के हैं उसेन बोल्ट, ये बहुत ज़रूरी है। और आपको पता होगा कि बहुत बड़े धावक रहे, एथलीट रहे, इन्होंने बहुत बड़े नेशनल रिकॉर्ड बनाए थे और कई इन्होंने मेडल जीते थे। लास्ट में जब 2016 का इनका शायद लास्ट था ओलंपिक, 2016 का ही था रियो ओलंपिक, और रियो ओलंपिक में इन्होंने लास्ट में सिल्वर मेडल से गए थे क्योंकि उम्र ज़्यादा हो गई थी, और तब भी सिल्वर मेडल लेना बहुत बड़ी बात है उस उम्र में, क्योंकि इनसे आधी उम्र के एथलीट इनके साथ भाग रहे थे। तो बहुत बड़ा नाम है उसेन बोल्ट का। तो इनको क्या सोचते हैं हम, हुसैन बोल्ट, हुसैन नाम नहीं इनका, उसेन बोल्ट है। तो ये भी चीज़ हमारे दिमाग में क्लियर होनी चाहिए। जैसे मैं अगर एथलीट के बारे में बात कर रहा हूँ तो एक और याद रखिएगा, हमारे देश के बहुत बड़े एथलीट हैं जिनका नाम है आ, क्या नाम है उनका, मिल्खा सिंह। उनकी भी तो बुक पूछी जाती है, तो याद रखिएगा उनका नाम है the race of my life. दिख रहा है ये? हाँ ठीक है, the race of my life ये किनके द्वारा लिखी गई है? हमारे मिल्खा सिंह के द्वारा। और मिल्खा सिंह को फ्लाइंग सिख भी कहा जाता है, बहुत बड़े एथलीट रहे हैं भारत के। और इन्हीं का एक तरीके से इनकी इच्छा थी कि कोई हमारा ट्रैक एंड फील्ड में पहला मेडल आए। मेडल आने तक कि इनके पास था कि कोई इच्छा थी कि मेरे जीवित हो, पर नहीं हो पाया था, इनकी मृत्यु हो गई थी। उनके बाद जो ट्रैक एंड फील्ड का पहला ही गोल्ड मेडल ही आया हमारा, मेडल भी नहीं, अगर हम बात करेंगे सिल्वर नहीं था, ब्रॉन्ज नहीं था, डायरेक्ट गोल्ड आया नीरज चोपड़ा के द्वारा। और उनको गोल्डन बॉय भी कहा जाता है नीरज चोपड़ा को। वैसे तो गोल्डन बॉय हमारे अभिनव बिंद्रा को कहा गया था पहली बार, पर गोल्डन बॉय इनको भी कहा जाता है। अभी रिसेंट का CHSL का 2021 का पेपर है, तो उसमें आया था कि बताइए कि नीचे दिखा रखा था कि भाला पकड़ रखा था उन्होंने नीरज चोपड़ा ने, और पूछा गया था क्वेश्चन कि बताइए ये जो भाला फेंक रखे हैं, मतलब नीरज चोपड़ा जो भाला फेंक रहे हैं कौन सी फील्ड में आता है, तो वहाँ पर लिखा होता ट्रैक एंड फील्ड, तो याद रखिएगा ट्रैक एंड फील्ड में आता है भाला फेंक। और देवेंद्र झाझड़िया का बहुत बड़ा नाम है अगर हम बात करेंगे भाला फेंकने में, जेवलिन कहा जाता है उसको, जेवलिन थ्रो, तो उनका भी नाम याद रखिएगा। देखिए मैं जैसे बता रहा हूँ the race of my life, तो एक और नाम याद रख सकते हैं आप, हिमा दास, उनका नाम भी बहुत बड़ा है एथलीट के रूप में, ढींग एक्सप्रेस उनको कहा जाता है। मैं यहाँ पे लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि जगह की थोड़ी कमी है, ढींग एक्सप्रेस कहा गया है उनको। और जैसे आपकी एक और हमारी बहुत बड़ी एथलीट हैं जिनका नाम है दूती चंद, जो उड़ीसा की रहने वाली हैं, और उनके ऊपर अभी कंट्रोवर्शियल बहुत ज़्यादा रहा था कि ये एक तरीके से जेंडर इनका तरीके से ठीक नहीं है, कुछ बहुत ज़्यादा इन पे बनी थी, फिर उन्होंने केस लड़ा, जीती उसको। तो दूती चंद कई बार पूछा जाता है क्या है, एथलीट है। दूसरा पॉइंट, कौन सी स्टेट के हैं आपके, उड़ीसा की हैं। और अगर एथलीट की बात करेंगे तो आपके जिम्नास्टिक दीपा कर्माकर त्रिपुरा की, उनका भी नाम याद रखिएगा। आपके एथलीट की बात हम करेंगे जैसे कि आ, जैसे एक और नाम है पायोली एक्सप्रेस जिनको कहा जाता है पीटी उषा, उनका भी नाम याद रखिएगा। तो ये सब चीज़ें हमको याद रखने की ज़रूरत है और मैंने आपको रिलेट करके बता दिया। उसेन बोल्ट की मैंने ऑटोबायोग्राफी बताई है, बहुत फेमस है ये ऑटोबायोग्राफी इनकी, उसेन बोल्ट की। हराने वाला ही कोई इनको पैदा नहीं हुआ, मतलब जैसे ही जाते थे ये भी कहते थे कि जैसे ये फील्ड में पहुंचते थे आधे ज़्यादा ये सोचते थे कि हमें सेकंड और थर्ड आना है, फर्स्ट की कोई नहीं सोचता था, क्योंकि इतना बड़ा एथलीट, एक तो हाइट इतनी अच्छी थी कि इतने स्टेमिना के साथ भागते थे ये। तो अगर हम इनके अलावा और बात करें, जैसे कि ये तो हमने देख ही लिया है हेमा दास वगैरह के बारे में। एक था, एक और नाम आया था जिनका नाम था डेविड बेकहम, अभी रिसेंट के पेपर में आया था इनका नाम, डेविड बेकहम। ये फुटबॉलर थे बहुत बड़े, और फुटबॉलर कहाँ के थे? अंग्रेज, अगर हम बात करेंगे ब्रिटेन के थे ये। और अगर देखिए लुइस हैमिल्टन के बारे में पूछा जाता है, लुइस हैमिल्टन कौन है, तो भी आपकी कार रेसिंग से उनका संबंध है और ब्रिटेन के हैं वो। जैसे हमारे देश में करुण चंदोक बहुत बड़े कार रेसिंग रहे हैं, नारायण कार्तिकेयन बहुत बड़े कार रेसर रहे हैं, तो इन दोनों का नाम याद रखिएगा, कार रेसिंग से रिलेटेड एग्जाम में आता है। जैसे बिलियर्ड्स में आएगा आपका पंकज आडवाणी, गीत सेठी, ये सभी बिलियर्ड्स से संबंधित है दोनों के दोनों। आगे बात करें डेविड बेकहम, इनकी बुक आई थी, और डेविड बेकहम की अगर आपसे पूछा जाएगा कि बुक का नाम क्या था, माई साइड। क्या नाम था? माई साइड, ये बुक का नाम था इनका, डेविड बेकहम का। अब ये इनके द्वारा लिखी गई थी, मैंने आपको पॉइंट बता दिया। आपके एग्जाम में ये आया है कि बताइए बुक क्या है, तो आपने याद करके चले गए कि माई साइड इनके द्वारा लिखी गई थी, 2003 में आई थी ये, सन याद रखने की जरूरत है नहीं। अब हमारी क्या दिक्कत होती है, हम याद करके तुरंत निकल जाते हैं, पर मैंने आपको पूरी कहानी बताई ना, फुटबॉल से इनका संबंध रहा है, ब्रिटेन के रहने वाले हैं। अगली बार एग्जाम में ये आ जाए, जैसे अमृता शेरगिल के बारे में आया था और उस समय मैं इसी तरीके से पढ़ता था, अमृता शेरगिल आ गया तो नाम बड़ा है, आपको उनके बारे में थोड़ी नॉलेज होनी ही चाहिए कि अगली बार क्या आ गया था कि पहले पूछा गया पेंटर, अब दूसरी बार आपको याद रखना था कि इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, जन्म इनका कहाँ पर हुआ था, बुडापेस्ट हंगरी में। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत अलग अलग तरीके से आ जाते हैं। हाँ, हमने यहाँ तक देख लिया। अगर आपके अलावा इससे कुछ और क्वेश्चन बन जाते हैं कि चलिए दुती चंद के बारे में मैंने आपको बता दिया है, मैंने आपको एक चीज़ बताया था माई साइड से, हाँ मैंने आपको क्या बताया था, अगर हम एथलीटों के बारे में ही बात कर रहे हैं तो कुछ मैं और पॉइंट आपको बता दूं। जैसे है यहाँ पर ace against odds, ace against odds अगर आपके सामने आएगा एग्जाम में, ये किन के द्वारा लिखी गई है, तो ये आपके हैं सानिया मिर्जा के द्वारा, बहुत बड़ा नाम है तो याद रखिएगा सानिया मिर्जा। और हाल ही में तो उनकी तो कुछ समय पहले शादी हो गई थी पाकिस्तान के जो क्रिकेटर थे शोएब मलिक के साथ, पर इनके द्वारा लिखी गई थी 2016 में। अब देखिए 2016 में आई थी, मैंने आपको बताया था कि 2016 के बाद तुरंत पहली बार तो 2016 के पेपर में आई, फिर 2018 में आई, फिर 2019 के एमटीएस के एग्जाम में आया, अभी रिसेंट के 2021 के पेपर में भी आया ये एस अगेंस्ट ओड्स किनके द्वारा लिखी गई है, साइना, आ, सानिया मिर्जा के द्वारा। इन्हीं के जैसे एक और नाम आता है साइना नेहवाल, उनके द्वारा कौन सी लिखी गई है, याद रखिएगा क्या है, प्लेइंग टू विन। यहाँ पर मैं नाम लिख देता हूँ, प्लेइंग टू विन, ये बहुत बड़ा नाम है साइना नेहवाल का। प्लेइंग टू विन, एक और है इनकी रैकेट मेरी दुनिया, ये भी आपके एग्जाम में आ सकता है कि बताइए रैकेट मेरी दुनिया किनके द्वारा लिखी गई है। रैकेट मेरी दुनिया ये इनके द्वारा लिखी गई है। दोनों बुक आपको याद रखना है, बट 90% आपके एग्जाम में ये आता है। एक और है द शॉट एट हिस्ट्री, यहाँ पर लिख देता हूँ मैं बुक को भी, the shot at history, the shot at history ये किनके द्वारा लिखी गई है? आपके अभिनव बिंद्रा के द्वारा। गोल्डन बॉय इनको कहा गया था। 2008 के बीजिंग ओलंपिक में इन्होंने गोल्ड मेडल लिया था और भारत के लिए पहला इंडिविजुअल कैटेगरी में गोल्ड मेडल लेकर आने वाले व्यक्ति यही थे। उत्तराखंड के रहने वाले हैं जहाँ के हमें। और 2008 मैंने आपको बता दिया द शॉट एट हिस्ट्री, उस समय ओनली दो ही मेडल आए थे हमारे। पहला मेडल आया था इनके द्वारा, दूसरा आया था ब्रॉन्ज मेडल जो हमारे सुशील कुमार थे, रेसलिंग में लेकर आए थे। ये लाए थे आपके किसमें, शूटिंग में लाए थे। तो दोनों पॉइंट भी आपको याद रखने बहुत ज़रूरी है, एग्जाम में कई बार रिपीट कर जाते हैं कि बीजिंग ओलंपिक में हमारे टोटल मेडल ही कितने आए थे। तो मैंने आपको बता दिया, पहला आया था जो गोल्ड मेडल आया था हमारे इंडिविजुअल कैटेगरी में पहला, और दूसरा आया था हमारा सुशील कुमार के द्वारा। ये बहुत ज़रूरी पॉइंट है, इसलिए मैंने आपको यहाँ पे रिलेट करके बता दिया, ठीक है। अगर हम बात करें इसी के हिसाब से हमारे देश के बहुत बड़े क्रिकेटर हैं जिनका नाम है सचिन तेंदुलकर, उनकी बुक पूछी जाती है प्लेइंग इट माई वे. ये मैं आपको यहाँ पे लिखूंगा नहीं क्योंकि 90% एग्जाम में आ चुका है और आप सभी जानते होंगे। प्लेइंग इट माई वे इनके द्वारा लिखी गई है। अगर आ जाता है कि बताइए चमत्कारी सचिन किनके द्वारा लिखी गई है, तो वो उनका नाम क्या है? चमत्कारी सचिन लोकेश थानी के द्वारा लिखी गई है। किनके द्वारा? लोकेश थानी। ये बहुत बार एग्जाम आया रेलवेज के, तो उनका नाम याद रखना है। मैं लिख ही देता हूँ यहाँ पर, ऊपर ऑप्शन है जगह लिखने की, तो उनका नाम याद रखना है लोकेश। थोड़ा राइटिंग है दिक्कत करेगी, बस आपको याद रखना है लोकेश थानी। अब देखिए ये इनके द्वारा सचिन के ऊपर लिखी गई है, सचिन के ऊपर हो गई। धोनी की कोई ऑटोबायोग्राफी है, आज तक उन्होंने कोई अपनी ऑटोबायोग्राफी नहीं लिखी। तो आपको एक और चीज़ याद रखनी है, उनके ऊपर किसी ने लिखी होगी तो याद रखिएगा धोनी टच किनके द्वारा लिखी गई है? द धोनीज टच, ये लिखी थी भरत सुदर्शन ने। रिसेंट की ही बुक है ये, बट मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कोई भी फेमस पर्सनैलिटी है उसके ऊपर कोई बुक आ जाए, जब उसने कोई लिखी ना हो खुद इंडिविजुअली या उसके ऊपर किसी ने लिख दी हो, तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। तो द धोनीज टच ये लिखी थी भरत सुदर्शन ने, लगभग 2019 की ही बात है, तो उनका नाम भी याद रखिएगा। प्लेइंग इट माई वे मैंने आपको बता दिया। शेरे बंगला क्रिकेट स्टेडियम में ही उन्होंने ये सचिन तेंदुलकर ने अपना शतकों का शतक बनाया था, मतलब जो सेंचुरीज बनाई थी सेंचुरी की, तो ये याद रखना है आपको और बहुत ज़रूरी है। ये एग्जाम में आ चुका है आपके एग्जाम में। सी एच एस एल का 2019 का पेपर था, वहाँ पर ये रिपीट किया गया था। मैं आपको सी एच एस एल ही नहीं सी जी एल के भी क्वेश्चन साथ में लेके चल रहा हूँ। एक पॉइंट से आपके जितने हो सके रिलेट कर लीजिएगा, बाकी आपको इसके आ, मैं कोशिश करूँगा पीडीएफ आपको एप्लीकेशन में ही प्रोवाइड करा दूंगा, जिससे आपकी दिक्कतें ना हो। देखिए जब बात ही आ गई तो मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, लोग मुझसे लगातार मैसेजेस कर रहे हैं कि आप हिस्ट्री के ऊपर कब लेकर आ रहे हैं, क्योंकि स्टैटिक GK लोगों ने बहुत पसंद करा है, बहुत लंबे से डिमांड थी, तो मैंने आपको वीडियो कोर्स आपको दे ही दिया है। तो पहले मैं स्टैटिक GK के बारे में बता दूं जिन्होंने नहीं लिया है, क्योंकि मैसेजेस करते हैं कि आप इसके बारे में डिटेल में बता दीजिए। हर लेक्चर में मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। पहला याद रखिएगा, बाइलिंगुअल कंटेंट है, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन आपको उसमें मिल जाएंगे, सारे प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन है आपको। रिसेंट के पेपर, जैसे अभी मैं CHSL की बात कर रहा हूँ, CGL के पेपर आ रहे हैं 2022 के प्री के एग्जामिनेशंस के। जब भी रिसेंट के कोई पेपर होते हैं, चाहे CPO के हो कोई भी हो, ओरिएंटेड है एसएससी एग्जाम को लेकर वो कोर्स। पर मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, बेसिक टू एडवांस लेवल है। पहला पॉइंट बाइलिंगुअल है दोनों मीडियम वालों के लिए, इंग्लिश मीडियम वाले और हिंदी मीडियम, क्योंकि साउथ के बच्चे भी मेरे चैनल से जुड़े रहते हैं तो वो बोलते हैं कि कोर्स इंग्लिश में भी दीजिएगा, तो इंग्लिश में भी आपको मिल जाएगा, हिंदी में मिल जाएगा। प्रीवियस ईयर्स के साथ लेटेस्ट क्वेश्चन आपको मिलेंगे, पीडीएफ आपको वहाँ पर मिल जाएगी, जिससे आपको कोई दिक्कतें खास नहीं आएगी। पर मैं बोलूँगा हमेशा से ही अपने आप नोट्स खुद बनाएं, ओरिएंटेड रहेगा एग्जाम्स को लेकर, बेसिक टू एडवांस लेवल। कुछ क्वेश्चन मैं आपको बहुत डिटेल में भी बताऊंगा जो पीसीएस जैसे एग्जाम में आते हैं, क्योंकि मेन सब हमारे दोनों एग्जाम में जुड़ गया है तो हमारे लिए ज़रूरी है। ओरिएंटेड मैं आपको बता ही चुका हूँ। बाकी आपके कोई डाउट रहते हैं तो आप वहाँ पर कमेंट कर लेते हैं, मैं आपको वहाँ पर रिप्लाई भी कर देता हूँ, ठीक है। तो मैं ये बोलूँगा डिटेल में आपको, इसलिए मैंने कोर्स दिया है। कई लोग कह रहे थे चार चार घंटे का लेक्चर आपने क्यों दे रखे हैं बुक्स एंड ऑथर्स के ऊपर। आप ये समझिएगा कि बहुत ज़रूरी है, अगर आप डिटेल में नहीं पढ़ेंगे तो आप कैसे लाएंगे। इस बार बच्चे कैसे लाए, 41 के अराउंड लेकर आए थे एक बच्चे के, एक के अभी CGL 2022 में 43 मार्क्स आए थे GK में, जिन्होंने मुझे मैसेजेस कराए थे। मैंने आपको सारे स्क्रीनशॉट के थ्रू भी बताया था। बहुत लोगों के 30 के अबव आए थे, कईयों के 40 के अबव आए थे। कारण ये जब तक आप अच्छे से नहीं पढ़ेंगे GK तब तक आपके मार्क्स नहीं बनेंगे। ये चीज़ आपको बहुत समझना ज़रूरी है। बाकी हिस्ट्री के ऊपर एक दो दिन के अंदर मैं बैच लेकर आने वाला हूँ, आप उसको वहाँ से कर लेंगे तो आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी अदर जगह जाने की। हाँ, कई लोग बोलते हैं बुक्स वगैरह पढ़ने की ज़रूरत है, तो नहीं, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन जब मैं कोर्स के अंदर दे ही रहा हूँ आपको, तो ज़रूरत क्या आपको कोई अलग बुक प्रीवियस ईयर्स के लगाने की, बस आप सीधे कोर्स पर जाइए, नोट्स बनाइए, खुद आपका काम हो जाएगा, ठीक है। बाकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे आपके सारी दिक्कतें कंप्लीट हो जाएंगी मेरे हिसाब से। अच्छा, अब इनके अलावा मैं कुछ और बता दूं, जैसे कि आ, हमने बात करी थी सचिन तेंदुलकर के बारे में। सचिन तेंदुलकर जैसे ही जिनको आ, मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंदुलकर को कहा गया था, तो लिटिल मास्टर किनको कहा गया था आपके आपके सुनील गावस्कर को। उनकी दो बहुत फेमस बुक आती है एग्जाम में। पहली बुक का नाम है द वन डे वंडर्स। तो याद रखिएगा, अगर आपसे पूछा जाता है कि द वन डे वंडर्स किनके द्वारा लिखी गई है, मैं यहाँ पे लिख इसलिए नहीं रहा हूँ क्योंकि हमारे को बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न हो जाती है, उसमें जगह कम है। एक है द सनी डेज, ये मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, कौन सी बुक है, the sunny days, the sunny day. और इनको सनी भी कहा जाता है, आपको पता होगा सुनील गावस्कर को। लिटिल मास्टर इनको कहा गया था क्योंकि कदकाठी बहुत छोटी है। जैसे पॉकेट डायनामो को इनको कहा गया था आपके के डी जाधव को, जो हमारे भारत के लिए पहला मेडल लेकर आए थे ब्रॉन्ज, जो आपका आया था 1951 के हेलसिंकी ओलंपिक में। हालांकि नॉर्मन प्रिचार्ड के द्वारा लाया गया था एक मेडल, दो मेडल आए थे बल्कि, एथलीट थे वो। बट हम बात करेंगे कि भारतीय लाने वाले व्यक्ति कौन थे, के डी जाधव, जिनको पॉकेट डायनामो कहा गया था। पॉकेट डायनामो इसलिए कहा गया क्योंकि कदकाठी बहुत छोटी थी उनकी, और एग्जाम में आ चुका है ये। हेलसिंकी ओलंपिक था उन्नीस सौ इक्यावन का, और खुद चंदा इकट्ठा करके उन्होंने वो सब चीज़ को इकट्ठा करके फिर वो कंपटीशन में गए थे, गांव वालों ने इकट्ठा करके दिया था उनको, ठीक है। सनी डेज हो गया, सनी डेज को लिखा सुनील गावस्कर ने। वन डे वंडर्स याद रखिएगा, यहीं लिख देते हैं वन डे वंडर्स, ये इनके द्वारा लिखी गई है। किनके द्वारा? आपके सुनील गावस्कर के द्वारा। तो इन दोनों का भी नाम याद रखिएगा, मैं थोड़ा इरेज कर देता हूँ नहीं तो फिर कहीं दिक्कतें आ जाएंगी। अच्छा, हम चलिए पहले इस, मैं एथलीटों की बात कर लेता हूँ, बाद में हम बात करेंगे। जैसे कि अगर हम बात करें, एक और है हमारे हरियाणा हरिकेन जिनको कहा जाता है, कौन है वो? आ, आ, हमारे कपिल देव, उनके लिखी जाई है उनके द्वारा the straight from the heart, the straight from the heart, ये इनके द्वारा लिखी गई है, the straight from the heart. Haryana के हैं, हरियाणा हरिकेन इसलिए इनको कहा गया था। हरिकेन आप जानते हैं कि जो अमेरिका में है वहाँ पर जो चक्रवात वगैरह आते हैं उनको नाम दिया जाता है हरिकेन, हरियाणा हरिकेन। और ये हो गए हमारे सचिन तेंदुलकर। एक और याद रखिएगा, two eighty one and beyond, two eighty one and beyond, beyond, ये जो टू एटी वन स्कोर इन्होंने करा था, कौन व्यक्ति पहले याद रखिएगा, ये हमारे वी वी एस लक्ष्मण, जिनको कहते थे very very special Laxman, cricketer रहे, ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ इनका बहुत अच्छा रिकॉर्ड रहता था और ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ ही इन्होंने टू एटी वन स्कोर करा था और उस समय का सर्वोच्च स्कोर था किसी भारतीय के द्वारा। क्योंकि अगर हम बात करें कि इनसे पहले राहुल द्रविड़ वगैरह दो सौ सत्तर तक पहुंचे थे पर वो इतना नहीं कर पा रहे थे। फिर इनका रिकॉर्ड थोड़ा था हमारे वीरेंद्र सहवाग ने, जो लगातार दो व्यक्ति हैं, जो एक ऐसे इकलौते बने जिन्होंने दो ट्रिपल सेंचुरी लगाई थी टेस्ट में, पहले पाकिस्तान के खिलाफ, दूसरा साउथ अफ्रीका के खिलाफ, तो इसलिए इनका रिकॉर्ड तोड़ देते हैं। पर इन्होंने लिखी थी टू एटी वन एंड बियॉन्ड, उनसे पहले इन्हीं का रिकॉर्ड था सबसे बड़ा, ठीक है। आ, अगर हम बात करें सौरव गांगुली की, इनकी भी एक ऑटोबायोग्राफी है, the century is not enough, यहाँ पे भी लिख देते हैं उसको, जगह है मेरे हिसाब से, दिख तो रहा है यहाँ पे, आ सेंचुरी, ये आ होगा यहाँ पे, a century is not enough, ये इनके द्वारा लिखी गई थी आ, हमारे, जिनको बंगाल टाइगर भी कहते हैं या दादा कहते हैं, इनका निकनेम है किनका, हमारे सौरव गांगुली का। तो सेंचुरी इज नॉट इनफ मैंने आपको बता दिया, भारत सुदर्शन के द्वारा लिखी गई थी। आ, क्या नाम है, धोनी टच। आपसे पूछा जाएगा युवराज सिंह की कौन सी बुक है, याद रखेगा the test of my life, ये इनके द्वारा लिखी गई थी। क्यों? क्योंकि कैंसर के बाद जब ये रिकवरी करके आए थे तब उसके लिए पहली बात तो कैंसर ही हो गया था दो हज़ार ग्यारह के वर्ल्ड कप के बाद, जैसे ही इन्होंने मैच को जीता है, मैन ऑफ द सीरीज़ बने।
फिर कैंसर से रिकवरी करी, फिर इन्होंने सब चीज़ को लिखा कि मेरा कैसे कैसा रहा। तो the test of my life ये युवराज सिंह के ऊपर है। Believe life and cricket taught me, अभी हाल ही में सुरेश रैना के द्वारा लिखी गई थी, बहुत बड़े क्रिकेटर हैं, मोस्ट अंडररेटेड क्रिकेटर बोलते हैं हम उनको, क्योंकि उन्होंने काम तो बहुत अच्छे अच्छे करे पर उनको उतना जो उनको तारीफ मिलनी चाहिए थी वो सब नहीं मिली थी, ठीक है। तो मैं आपको देखिए रिलेट ही तो कर रहा हूँ सारे प्लेयर्स के नाम, तुरंत तुरंत याद करते रहिए जो दिक्कतें ना करें। तो मेरे हिसाब से मैंने आपको बता दी। अच्छा, कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि सच कहूँ तो ये किन की द्वारा लिखी गई बुक है, और बहुत फेमस वो है पर्सनालिटी, उनका भी कई बार एग्जाम में आता है कि बताइए कि उनके बारे में। पहले आप इसको एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं आगे की तरफ और बताता हूँ जो कुछ और लगता है कि हम इसको भी एग्जाम में आने के पूरे चांसेस हैं। देखिए विवादित बुक के बारे में बात करते हैं तो मैं कुछ विवादित बुक एक और आपको बता दूँ, रिसेंट टाइम पे मुझे याद आई है, जिसका नाम है लोलिता। लोलिता आपने कहीं ना कहीं तो सुना होगा नाम, अगर आपको कुछ बुक्स वगैरह के बारे में कभी इंटरेस्ट रहा होगा। लोलिता बुक भी एक बहुत ज़्यादा आपकी विवादित बुक रही है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पहले लोलिता के बारे में, यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। इसका नाम है लोलिता। लोलिता बुक इनके द्वारा लिखी जाती है। कौन है उनका नाम? उनका नाम था व्लादिमीर। तो पहली बात बता देते हैं, रशिया के हैं वो, और व्लादिमीर नाम है उनका, उनके द्वारा लिखी जाती है लोलिता। बहुत ज़रूरी नाम है लोलिता। क्यों? देखिए विवादित इसलिए क्योंकि इसमें जो एक कहानी लिखी गई है, एक वयस्क आदमी, मतलब एक अच्छा एडल्ट एज का आदमी जो प्रोफेसर होता है, मतलब आप समझ सकते हैं तीस के ऊपर ही जाएगा, उसका प्रेम और शारीरिक संबंध बताया गया इस कहानी के अंदर एक बारह वर्ष की लड़की के साथ, एक छात्र के साथ। तो वो एक विवादित बहुत रही थी और इसके ऊपर बैन भी किया गया था इस बुक को, इसलिए लोलिता बुक आपको याद रखना है। तो इसके मैंने राइटर भी आपको बता दिए, फिर भी मैं नाम लिख देता हूँ, व्लादिमीर नाम है उनका, और नाम है उनका व्लादिमीर नोबोव। बस मैं आपको बोलूँगा तो आप व्लादिमीर ही याद रखेंगे तो उतना ही अच्छा है, व्लादिमीर। और व्लादिमीर तो वैसे भी याद रख सकते हैं, जो रशिया के प्रेसिडेंट है उनके हिसाब से भी हमको याद रखने में आसानी हो सकती है मेरे हिसाब से। फिर भी अगर मैं आपको बोलूँ तो आप नाम भी याद रख लीजिएगा। आगे इनका नाम हो जाता है नोबाकोव, नोबाकोव, नोबाकोव। और व्लादिमीर याद रखेंगे तो इतना आसानी हो जाएगी। तो मैंने आपको प्लॉट बता दिया कहानी का कि इसके ऊपर रीज़न क्या है इसको आ, एक तरीके से विवाद बताने में। मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, बहुत ज़रूरी पॉइंट है जो अगर हम विवाद की बात करें, अरुंधति रॉय का नाम आपने बहुत बार सुना होगा और सी एच एस एल के 2021 के एग्जामिनेशंस में आया था कि बताइए कि कौन से वर्ष, ये क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी कई बार बताया कि कौन से वर्ष जो हमारी अरुंधति रॉय है उनको कौन से वर्ष बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया था। तो मैंने आपको बताया था उन्नीस सौ सत्तानवे का साल था जब इनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया जाता है और पहली भारतीय के रूप में इन्होंने इस पुरस्कार को प्राप्त किया था। तो ये भी चीज़ हमारे लिए बहुत ज़रूरी बन जाती है, जिनके हिसाब से मैंने आपको रिलेट करके बता दिया है। ठीक है, तो कौन थी? अरुंधति रॉय थी, जिनको पहली बार दिया जाता है इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है बुकर प्राइज। क्योंकि इनसे पहले मैं आपको बता चुका हूँ 1971 एक नाम आता है वी एस नायपॉल का, उनकी बुक्स थी, मैं आपको भी बताऊंगा कौन सी बुक्स हैं वो, पर उनसे पहले आ जाता है अरुंधति रॉय का नाम बहुत बड़ा। क्यों? क्योंकि मैंने आपको रिलेट करके कहानी बता दी है अरुंधति रॉय का, क्योंकि उन्नीस सौ सत्तानवे में मिलता है और पूरी नागरिकता इनकी भारतीय है। वी एस नायपॉल को आप देखेंगे तो वो भी एक तरीके से ब्रिटेन में रहे थे, फिर उनकी नागरिकता चेंज भी हुई थी। सलमान रुश्दी 1981 में उनको मिलता है मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए, मिडनाइट चिल्ड्रन के लिए मिलता है, पर वो भारत से ओरिजिन में तो थे पर भारत के रहने वाले नहीं थे, आज भी ब्रिटेन में ही रहते हैं वो। तो कहने का मतलब भारतीय रहे नहीं, तो अरुंधति रॉय कौन बन जाती है? भारतीय बन जाती है पहले, महिला के तौर पर भी हम याद रख सकते हैं। तो उन्नीस सौ सत्तानवे का साल आता है जब उनको इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है बुकर प्राइज। ठीक है, और कौन सी बुक थी? The God of small things. मैं बहुत बार पहले ही बता चुका हूँ, उसको लिखना, चलिए लिख ही देते हैं। The God of small things कई बार आता है ये, the God of small things. विवादित मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अरुंधति रॉय का नाम रिसेंट में न्यूज़ में बहुत ज़्यादा रहता है, कभी पक्ष विपक्ष में लड़ाई होती रहती है इनको लेकर, कभी अपने स्टेटमेंट कुछ और देती हैं, इसलिए इनका नाम ज़्यादा विवादित भी रहता है, तो इसलिए इनका बुक भी याद रखनी है। और उन्नीस सौ सत्तानवे के समय में ही मिलता है इनको बुकर प्राइज़। और उन्नीस सौ सत्तानवे से मैंने बताया था इसी साल हमारे डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम को भारत रत्न से सम्मानित किया जाता है, बहुत बड़ा नाम है। और इसी साल हमारे अगर हम बात करेंगे क्योटो प्रोटोकॉल होता है, क्योटो प्रोटोकॉल, क्योटो कहाँ पर है? ये जापान में जगह है, वहाँ पर एक क्योटो प्रोटोकॉल किया जाता है उन्नीस सौ सत्तानवे में। ये मतलब एक है ग्लोबल वार्मिंग के लिए हमें एक अच्छे से कदम उठाने चाहिए, तो इसलिए ये भी याद रखना है, एग्जाम में कई बार आता है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब होता है? 1987 में, से 10 साल पहले। और वो होता है ओजोन लेयर के बारे में कि इसका एक तरीके से आ, ये बर्बाद हो रही है ओजोन लेयर, अगर हम इसके लिए कुछ अच्छे डिसीजन नहीं लेंगे, ग्रीन हाउस गैसेस को हम बंद नहीं करेंगे तो इससे हमारा ही विनाश हो जाएगा, तो इसको बंद करना किसी भी तरीके से। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन लेयर से संबंध था और ये था हमारे जो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है उसके लिए हमें प्रदूषण वगैरह को कैसे नियंत्रित करना है, जो हमारे इंडस्ट्रियल इलाके हैं उनको कैसे हमें बाउंड करना है, उस चीज़ के लिए प्रोटोकॉल किया गया था। और क्योटो जापान की एक जगह वहाँ पर ये किया गया था। ठीक है, तो गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स, बाकी भी इनकी बहुत सारी बुक्स हैं जो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही थी। इनकी एक और बुक थी the algebra of infinite justice, जिसका नाम था the algebra of infinite infinite justice.
इस बुक के लिए इनको आ, कुछ तो वैसे अवार्ड नहीं मिले, पर बहुत फेमस बुक रही थी इनकी, और ये इन्होंने लगभग एक साल के बाद ही लिखी थी उन्नीस सौ अट्ठानवे के अराउंड। बट आपको बुक याद रखना है, ज़्यादा दिक्कतें नहीं करती है। मैं बाकी आपको बताऊँ, रिसेंट टाइम पे भी इनकी 2019 में कुछ बुक्स आई थी। एक आई थी आपकी सेडिशियस हार्ट भी आई थी, सेडिशियस हार्ट यहीं पे लिख लेते हैं, सेडिशियस हार्ट यू है ये, और ये 2019 में आई थी। कब आई थी? 2019 में। बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही थी ये भी। आप कह सकते हैं जो भी इनकी बुक आती है न्यूज़ में ज़्यादा रहती है, क्योंकि अरुंधति रॉय का नाम बहुत बड़ा है। एक और चीज़ मैं आपको और बता दूं, अरुंधति रॉय का संबंध असम से रहा है। शिलोंग में इनका जन्म हुआ था, बट उस समय शिलोंग असम का पार्ट हुआ करता था, ना कि मेघालय का। फिर बाद में अलग हो जाता है तो फिर असम में ही इनका जन्म माना जाता है, तो इनसे भी रिलेट याद रखिएगा। एक बार मैं हट जाता हूँ, एक बार चेक कर लीजिए जो आपको याद रखने की ज़रूरत है। बाकी हम हम बात कर लेते हैं, एक और इनकी बुक थी जिसको कहते हैं द एंड ऑफ इमेजिनेशन। शायद मैंने गलत बता दिया था एंड ऑफ इमेजिनेशन किसी के बारे में, शायद हम वी एस नायपॉल की बात कर रहे थे या पता नहीं किसके बारे में, एक बार आप चेक कर लीजिएगा। पर इनकी थी वो book the end of imagination, शायद मेरे से गलती हो गई होगी, हो गई होगी तो आप एक बार चेक कर लीजिएगा, ठीक है। द एंड ऑफ इमेजिनेशन ये भी इनके द्वारा लिखी गई थी, बहुत बड़ा नाम है। तो ये मैं आपको एक बार बता रहा हूँ, रिकॉल कर लीजिए कौन कौन सी है। The God of small things हो गई, दूसरी हो गई the algebra of infinite justice, फिर है सेडिशियस हार्ट, फिर है the end of imagination. Seditious heart बहुत बार आती है आपके एग्जाम में, तो आपको इनका नाम ज़रूर याद रखना है। मैं आपको विवादित बुक के बारे में बता रहा हूँ, तो इनको याद ही रखना है, बाकी और कुछ नहीं है। लोलिता जरूर याद रखिएगा, रिसेंट के एग्जाम में आया है ये, और हमें कोई भी बुक ऐसी है जो छोड़नी नहीं है। जैसे मैंने आपको बताया है कि आ, इनके बारे में आया, अभी किरण देसाई के बारे में बुक आई थी, बोला गया कि बताइए किरण देसाई की कौन सी बुक आ, रही थी, बहुत फेमस बुक है, तो उनसे रिलेटेड पूछी गई थी कि बताइए कि ये बुक कौन सी आ, किरण देसाई के द्वारा लिखी गई है। तो किरण देसाई के बारे में बात कर लेते हैं। अच्छा एक चीज़ मैं आपको बता दूं, दिमाग से निकल जाएगा नहीं तो, मून वॉक, मून वॉक ये अभी हाल ही में मून वॉक ये पूछा गया था किन की बुक है ये, तो याद रखिएगा ये है माइकल जैक्सन की। माइकल जैक्सन की बहुत बड़ा नाम है माइकल जैक्सन। और मून वॉक इनका एक स्टाइल था डांस करने का, जो पैर के सारे पीछे की तरफ चलते थे, तो ये है मून वॉक, ठीक है। तो माइकल जैक्सन की है, ये पूछा गया आपके एसएससी के सीएचएसएल 2021 के पेपर में, तो इसको भी याद रखिएगा। हम बात किसके बारे में बात कर रहे थे, आ, जैसे आपका, हाँ आपका पूछा गया था किरण देसाई की कौन सी बुक है, तो याद रखिएगा द इनहेरिटेंस ऑफ लॉस, ये भी इनकी एक बहुत फेमस बुक है किरण देसाई की, inheritance of loss, inheritance of loss ये किनके द्वारा लिखी गई थी, किरण देसाई के द्वारा।
बहुत बड़ा नाम है किरण देसाई का, और इसी बुक के लिए इनको 2006 में बुकर प्राइज से सम्मानित किया जाता है और भारतीय के तौर पे दूसरी बन जाती हैं ये, क्योंकि उन्नीस सौ सत्तानवे में मिलता है किरण देसाई को, सॉरी अरुंधति रॉय को, और दूसरे साल किनको मिल जाता है, इनको मिल जाता है 2006 में। फिर इनके साथ एक और व्यक्ति आते हैं जिनका नाम है, पहले किरण देसाई के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए देसाई आ रहा है, मैंने एक और नाम बताया था मेघनाथ देसाई के बारे में, इन्हीं के जैसा नाम है, देसाई नाम है उनका। मेघनाथ देसाई के द्वारा लिखी गई थी the rediscovery of India, यहाँ पे लिख लेते हैं री डिस्कवरी ऑफ इंडिया, इनके द्वारा लिखी गई थी। अगर पूछा जाएगा कि डिस्कवरी ऑफ इंडिया किनके द्वारा लिखी गई थी, तो वो तो बहुत सिंपल सा पॉइंट है हमारे जे एल नेहरू के द्वारा, डिस्कवरी ऑफ इंडिया, तो इनका भी याद रखिएगा। और यहाँ पर अगर हम डी रीडिस्कवरी लगा लेते हैं तो मेघनाथ देसाई के द्वारा, मेघनाथ देसाई के द्वारा, तो इनका भी नाम याद रखना है। और अगर देखिए किरण देसाई आ रहा है तो किरण देसाई से भी एक और नाम बन जाता है, कौन, किरण बेदी का, भारत की पहली आईपीएस महिला रही है, ठीक है, आईपीएस महिला। किरण बेदी की एक और बहुत बड़ी बुक मानी जाती है जिसका नाम है व्हाट वेंट रॉन्ग, और ये एग्जाम में कई बार रिपीट हुई है, व्हाट वेंट रॉन्ग। अब ये सारे एसएससी के सीएचएसएल के एग्जाम में आया था। बेदी अगर हम बात करेंगे, पहली आईपीएस महिला रही है ये, ठीक है। तो किरण बेदी का नाम भी हो गया, हमने बात रिलेट ही करा है किरण देसी से, देसाई से किरण बेदी। और अगर मैं बात कर रहा हूँ कि देखिए 2006 में इनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया जाता है। फिर इनके बाद एक और व्यक्ति आते हैं जिनका नाम है आपका अरविंद अड़ीगा, उनका भी नाम याद रखिएगा, अरविंद अड़ीगा। अरविंद अड़ीगा की बुक है the white tiger, the white tiger इनके द्वारा लिखी जाती है अरविंद अड़ीगा के द्वारा। एक और बुक याद रखनी है the last man in the tower, the last man in the tower, ये भी इनके द्वारा ही लिखी गई है, ये दोनों बुक। पर इस बुक के लिए इनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया जाता है 2008 में, 2008 में। बहुत बड़ा नाम है ये बुक का, एग्जाम में कई बार रिपीट कर गया है, तो इसको बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, इसलिए मैंने आपको ये रिलेट करके बताया, तो इसको जरूर याद रखिएगा। मेघना देसाई का भी हो गया, आ, हमने इनका बता दिया। ये लास्ट के रहे जिनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया है, जिनका नाम है अरविंद अड़ीगा, द वाइट टाइगर के नाम से, ठीक है। अच्छा एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, अभी हाल ही के एग्जाम में आया था, मैंने आपको बताया था एन एरा ऑफ डार्कनेस किनकी बुक है, वो है आपकी शशि थरूर की। पर मैंने बहुत अच्छे से आपको डिटेल में बताया था, an an era of darkness Shashi Tharoor के द्वारा लिखी गई थी, पर इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था इसी के लिए, जो इनकी अंग्रेजी बुक थी, इंग्लिश बहुत अच्छी है इनकी, एन एरा ऑफ डार्कनेस, इसलिए मैंने आपको रिलेट करके बताया था। और एग्जाम में ये नहीं आया कि बताइए एन एरा ऑफ डार्कनेस किनकी बुक है, क्वेश्चन में आया सबसे ज़रूरी पॉइंट कि इन बुक के लिए इनको कौन से पुरस्कार से सम्मानित किया गया था, और इतने पास पास के ऑप्शन दे रखे थे कि बच्चा कंफ्यूज हो जाए। साहित्य अकेडमी अवार्ड भी रखा हुआ था ऑप्शन में, तो अगर जिसने बहुत अच्छे से पढ़ा होगा, जैसे मैंने आपको बताया था, तो इजीली बना के चले गया होगा कि an era of darkness book किनके द्वारा लिखी गई है, शशि थरूर के द्वारा, और इसी बुक के लिए इनको साहित्य अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था इंग्लिश लैंग्वेज में। इंग्लिश में ही लिखते हैं सारी बुक्स ये, क्योंकि केरल के रहने वाले हैं, हमारे एमपी भी रहे हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। अगर मैं बात कर रहा हूँ an era of darkness, era मतलब क्या होता है, काल, समय। अगर उसमें मैं शामिल कर दूं एन एरिया ऑफ डार्कनेस तो उसको भी लिख लीजिएगा, वो लिखी गई है वी एस नायपाल के द्वारा। एन एरिया ऑफ, ये बहुत बड़ा नाम है, V S Naipaul, V S Naipaul ये आ जाएगा, वी एस नायपाल के द्वारा लिखी गई थी। और ये जो है ना इनकी एन एरिया ऑफ डार्कनेस बहुत बड़ी बुक मानी जाती है। इनकी एक बहुत फेमस बुक आई थी जिसका नाम था in a free state, in a free state. इसी बुक के लिए 1971 में ये बुक आती है, इसी के लिए इनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया जाता है। और कई बार पूछा गया है कि in a free state book इन्होंने किन से साल में लिखी थी, तो 1971 में लिखी थी। और कौन सी बुक के लिए इनको बुकर प्राइज मिला था, इसी बुक के लिए मिला था। तो वी एस नायपाल का नाम बहुत ज़रूरी याद रखना है। अगर इनको एक और बुक पूछी जाएगी आपसे जिसका नाम है a house for mister Biswas, यहाँ पे लिख लेता हूँ मैं, यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, a house for mister Biswas, Biswas होगा, विश्वास नहीं है। और ये भी इनके द्वारा लिखी गई थी, 1961 में लिखी थी उन्होंने ये, 1961। एक साल में आपके CHSL के एग्जाम में पूछा गया था कौन से साल में लिखी थी, 1961 का टाइम आता है वी एस नायपाल का, और ये इस बुक को लिखते हैं। और अगर देखिए मैं आपको एक बता दूं ऑप्शन क्या रहता है कंफ्यूजन के लिए, ऑप्शन में आता है कि बताइए पहले भारतीय कौन है जिनको बुकर प्राइज से सम्मानित किया जाता है, तो वो हो जाती है हमारे अरुंधति रॉय। सिंपल पॉइंट है, क्योंकि ये भी थे भारतीय के तौर पर, पर भारतीय नहीं माने जाएंगे क्योंकि इनकी नागरिकता भारतीय के तौर पर नहीं रही है वी एस नायपाल की, ब्रिटेन में रहे ये। अगर अरुंधति रॉय का नाम नहीं आता ऑप्शन में तो आपको पहला नाम लगाना है वी एस नायपाल का, सेकंड नाम हो जाएगा हमारे मिडनाइट चिल्ड्रन के राइटर सलमान रुश्दी का, फिर आ जाती है अरुंधति रॉय। पर अभी इन सभी का नाम है तब अरुंधति रॉय को ही लगाएगा भारतीय के तौर पे। याद रखना अगर इंडियन ओरिजिन जुड़ जाएगा तो आपको लगाना है वी एस नायपाल। बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करता है हमारे सामने एग्जामिनर कि हमको यही चीज़ें समझ नहीं आती कि किनके द्वारा कौन सी बुक लिखी गई है। तो मैंने आपको बता दिया 1961 भी याद रखिएगा, a house for mister Biswas इनके द्वारा ये लिखी जाती है, ठीक है। इसके अलावा और मैं कुछ आपको बुक बता दूं, जैसे इनकी एक और बुक है हाफ आ लाइफ। क्या है? हाफ आ लाइफ, ये भी इनके द्वारा लिखी गई है और रिसेंट के एग्जाम में आई है ये। हाफ आवर लाइफ पूछा जाएगा कि इनके द्वारा लिखी गई है, वी एस नायपाल के द्वारा लिखी गई है। तो हमने सारी बुक्स इनकी बात कर ली जो एग्जाम में आती हैं, ये एटलीस्ट आपको याद रखने की ज़रूरत है। अच्छा, हाफ गर्लफ्रेंड आ जाए कि इनकी द्वारा लिखी गई है, तो हाफ गर्लफ्रेंड लिखी गई है आपके चेतन भगत के द्वारा। मैंने आपको पेड कोर्स में बहुत डिटेल में बात कर रखी है चेतन भगत की सारी बुक्स, तो आप उनको याद रखिएगा। बाकी हमने देख लिया है जो जो बुक्स आपको याद रखनी थी। द वाइट टाइगर हो गया, आ, बाकी हमने देख ही लिया है वी एस नायपाल की बुक्स, ठीक है। इनके साल भी याद रखिएगा, जैसे मैंने बात करी है मिस्टर विश्वास की उन्नीस सौ इकसठ में आई है, इन फ्री स्टेट 1971 में आई है, क्योंकि जो कुछ फेमस बुक्स होती हैं वो कुछ एक स्पेसिफिक टाइम के नाम से ही कई बार रिपीट कर जाती है। एक और आपसे पूछा जाता है मेघवल स्ट्रीट किनके द्वारा लिखी गई है, मेघवल यहाँ पे ही लिख लेते हैं स्ट्रीट, ये भी इन्हीं के द्वारा लिखी गई है, बट ये बहुत कम आती है, बहुत कम देखा है मैंने एग्जाम में इसको। आप वैसे याद रख सकते हैं, एक बार मैंने आपको बता दिया क्योंकि इनके द्वारा बहुत सारी बुक्स लिखी गई हैं, कितनों को आप याद रखेंगे, बट ये सारी बुक्स आपके एग्जाम में आई हैं रिसेंट के एग्जाम में। तो हमने सारी बात कर ली जो एग्जामिनेशन एग्जामिनेशंस के हिसाब से हमारे लिए ज़रूरी है। अच्छा, एक होगा मजिया जलमाची, मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, यहाँ पे चलिए यहाँ पे लिख लेते हैं मजिया जलमाजी, मजिया जलमाची, ठीक है, इसको पूरा लिखेंगे मजिया जलमाती चित्रकथा, हिंदी में लिख देता हूँ मैं ये चित्रकथा, ये किनके द्वारा लिखी गई है। ये देखिए पहला पॉइंट बहुत ज़रूरी बुक है इसलिए है क्योंकि एसएससी में पूछी गई है सीएचएसएल में, और ये मैं आपको ऑलरेडी कई बार बता चुका हूँ, शायद मैंने इसको पेड कोर्स में नहीं बताया तो उसको हम ऐड कर लेंगे, क्योंकि बहुत ज़रूरी नाम इसलिए हो जाता है क्योंकि ये एक दलित महिला के द्वारा लिखी गई थी जिनका नाम था शांताबाई कांबले। शांताबाई कांबले, इसको मैं पेड कोर्स में शामिल कर लूँगा। अगर आपके ऐड नहीं है जो पेड कोर्स के पढ़े हुए और इस चीज़ को देख रहे होंगे इस वीडियो को, तो ज़रूर ऐड कर लीजिएगा, ये मैंने शामिल वहाँ नहीं कराया, हालांकि और लेक्चर्स में मैंने बताया था इनके बारे में, पर फिर अभी आप लिख लीजिएगा, मुझे ढंग से याद नहीं आ रहा कि मैंने बताया कि नहीं। शांताबाई कांबले, शांताबाई कांबले, ये इन्होंने लिखी है मराठी लैंग्वेज में, और शांताबाई कांबले से रिलेटेड इसलिए माना जाता है कि अगर आपसे पूछा जाएगा पहली दलित महिला के तौर पर लिखने वाली कोई कहानी कौन है, यही है शांताबाई कांबले। ये मराठी में अगर हम बात करेंगे महाराष्ट्र में, ये जिस समुदाय से आती हैं ये है दलित परिवार से, और इनके साथ एक अच्छा व्यवहार नहीं हुआ करता था। इन्होंने उसी चीज़ को वर्णित करा अपनी बुक के अंदर जिसका नाम है माजिया जलमाची चित्रकथा। तो ये मराठी में आपको दिख रहा होगा, इन्होंने बुक ही मराठी में लिखी है तो इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने का मतलब नहीं है। ऑथर का नाम याद रखिएगा जो हमारी आ, है, कौन है, शांताबाई आपकी कांबले, मराठी भाषा में लिखा है। बहुत ज़रूरी बुक है ये, आपके स्टेट लेवल के एग्जाम में आया था। मैं आपको ये तो बता रहा हूँ आज के टाइम पे वही घुमा के क्वेश्चन यहीं आ जा रहे हैं, तो आपको प्रिपेयर रहना पड़ेगा एडवांस लेवल के लिए। तो मैंने देखिए आपको सारी बुक्स बता दी, इतनी बुक्स आप याद रखिएगा जो इस बार के सीएचएसएल वगैरह में आई हैं दस साल में। आगे अगले टॉपिक देखेंगे।